असलाम अलेकों दोस्त आज मैं आपको आटोकेट के अंदर जो डिमेंशन है कांटीन्यू उसके बारे में बताऊंगा तो वो लगाने का तरीका क्या है कि सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि आप होम के अंदर आकर ये लैंगर के साथ एक डिमेंशन लगा लेते हैं तो आप असके बाद किया करूँगा अनवन के अंदर आकर ये कंटीन्यू डिमेंशन ये इदर पड़ी हुई है इसको मैं सेलेक्ट करऊगा तो तो देको ये वाला फेस जो है वह सलेक्ट होगया है और इस साइड से मैंने जो जो लाईन लगानी उस फेस से मैं उनके जो पॉन्ट प्रीच से कोई काम करना दो सीज़ें को यह सारी डिमेंशन लाग गी है तो मैं इसको दोबारा आपको बताता हूं इसमें लगाना इस तरह होता है कि आपने जिस point से start किया एक example है कि मैं गया करता हूँ मैंने इसको अंदर आकर यह linear के साथ अगर मैं इदर से start करूँगा इस point से और इस point पर छोड़ूँगा तो जो आपका continue dimension है continue जो आपका style है dimension का तो वह वाली जिदर से आपने छोड़ा है वो इस side पर शुरूँगी अगर मैं एक example है कि मैंने वही लेंड जो है वो इदर से लगाई और इस side पर छोड़ी तो मैंने इस side पर छोड़ा तो वो आपकी continue जो dimension है वो इस side से start हो जाएगी तो मैं यहां से शुरू होगी तो आपने जो पहला point है वो point से नहीं जो जहां पर आपने दूसरा point जो है वो क्लिक किया तो वहां पर जाके आपकी continue जो dimension है वो उसको select कर लेगी तो dimension मैं एक बार फिर मैं आपको दोस्तों बता रहा हूँ तो आपने क्या करना है कि आपने linear के साथ एक dimension लगानी है अगर मैं इस face से लगाऊंगा और इस face पे छोड़ूँगा तो आपकी linear जो है वो जो continue dimension है वो यहां से शुरू होगी तो अगर यहां से शुरू होगी तो इदर को जाएगी और अगर आपने इस point से start किया और इस point पे end किया linear वाली जो dimension है तो इदर से शुरू होगी तो मुझे basic के लिए कि मैं ऊपर को जाओं तो मैं क्या करूंगा यह मैं linear के साथ मैं यह पहले वाली dimension जो है यह मैं खुद लगा देता हूं तो दोस्ति यह देखो मैंने आपके सामने point के ऊपर यह जहांप 17 फिट आ रहा है यह लगा दिया तो अब दोस्ति यह है कि मैंने यह मेरा पहला point था यह मेरा दूसरा point है तो अब वो क्या करेगा अगर आप continue dimension लगाएंगे तो वो इसको पकड़ेगा मैं आपके सामने करके दाता हूं तो आपने क्या करना है अनोनेट के अंजर जाकर यह linear का जो symbol पड़ा हूआ है जो continue है dimension है यह continue dimension है यह देखो उसने उसको पकड़ लिया और आप आगे जागे मैंने जस्ट अपने point को click करना है और आपकी जो सारी की सारी dimension जो है वो लगती जाएगी जो आपने पहली dimension लगाई है उसको मद्दे ख्या रखना है कि यह जो continue line है वो dimension जो है वो हमेशा आपकी दूसरे point को follow करेगी पहले point को ignore कर देगी और इसके लाने का मक्सद ही होता है कि यह एक ही seed में और यह speed से काम करने के लिए यह लगाई जाती है और इसमें कोई margin नहीं बनता और यह एक दूसरे के ऊपर नीचे न आज continue dimension है उसके बारे में बरीफ किया तो मुझे मीद है कि आप लोगों को समझ आगी होगी अगर किसी को समझ नहीं आई तो वो comments के अंदर या मेरे दियेवर नंबर पर एकाल करके वो मुझे पूछ सकता है और दोस्त अपना बहुत सारा ख्यार रखियेगा और मेरी वीड